सुनने में थोड़ा अजीव है ना क्यों डाइट कोक शुगर फ्री और कैलोरी फ्री होने के बाब जूद सेहत के लिए हानिकारक है चलिए जानते हैं आखिर इसके पीछे की वज़े क्या है नवशकार महुशालनी आप सब भी कास स्वागत करती हूँ हमारे खास कारेकरम सालों में शुगर फ्री कार्बोनेटेट ड्रिंक डाइट कोक ने लोगों के बीच काफी पॉपलरिटी हासिल की है लेकिन सोचने वाली बात तो यह है कि डाइट कोक शुगर फ्री और कैलोरी फ्री होते हुए भी नुकसान दायक क्यों है दरसल डाइट में आर्टिफिशल सुगर होती है जो दातों को डैमेज और बजन बढ़ने के खत्रे को बढ़ा सकती है यही नहीं डाइट कोक में एसेड और कैफीन भी होता है जिससे दातों को नुकसान दिल की तेज धरकन और हाई ब्लड प्रेशर जैसी समस्या हो सकती है इस्टेडी और हेल्थ एक्सपर् होने का डर बढ़ जाता है आपको बता दे फ्रांसीसी वैज्ञानिक ने नौ सालों तक एक लाग से जादा लोगों की डाइट और सेहत पर स्टेडी की है और उन्होंने इस स्टेडी में पाया कि जो लोग हर रोज 16-18 मिलीग्राम आर्टिफिशल स्विटनर का सेवन करते ह हैं उनमें कम खाने वालों के मुकाबले डाइबेटीज विक्सित होने के चांसे 59 प्रतिशत बढ़ जाते हैं वहीं बात इसके साइलेंट किलर होने की करें तो कुछ लोग डाइट कोक को एक हेल्दी आप्शन समझते हैं लेकिन रिसर्च ने इससे होने वाले स्वास्थ ख विमारियों के खत्रे से भी चुड़ा हो सकता है अब बात अगर डाइट कोक से होने वाली दिक्कतों की करें तो आर्टिविशल शुगर भूक बढ़ा सकती है जिससे आप ज्यादा खाना खा सकते हैं जो कि आपके वजन बढ़ने का कारण बन सकता है वहीं दूसरी तरफ क जिससे दिल की विमारी का खत्रा बढ़ने की आश्रंका होती है इतना ही नहीं कैफीन नीन के मामले में भी दिक्कत कर सकता है जिससे नीन आना और नीन से जुड़ी कई और समस्याएं हो सकती हैं इसे के साथ सेहस से जुड़े ऐसे कई और रोचब तथ्यों और खबरों के जुड़े रहें प्रदेश तक के साथ अगर आप यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फॉलो करें धन्यवाद